Aik badchalun orat ka ibrat naak waqia। मैं एक वाक़या बयान करता हूँ कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा, मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, इस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से निकले हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं, हत्ता कि तमाम अहले कबूर एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं। फिर इन्होंने गिरिया ज़ारी शुरू कर दी और गिड़गिड़ा कर बारगाह इलाही में दुआ करते हैं, या अल्लाह, तो फ़लाँ औरत जो सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना हो, अल्लाह हमें इससे बचा ले। ये गिरिया ज़ारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा, माजरा क्या है, तुम क्यों ये दुआ कर रहे हो? इसने बताया, जो औरत आज मरी है जहन्नमी है, अगर ये हमारी कब्रिस्तान में दफन कर दी गई तो हमें इसका अज़ाब देखने में तकलीफ़ होगी, इसलिए हम गिरिया ज़ारी कर रहे हैं और गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं। ये सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त परेशानी में मुब्तला हो गया। सुबह हुई, कब्रिस्तान की तरफ निकला और देखा कि गोरकन कब्र को खोद चुके हैं। मैंने इनसे पूछा, ये किस लिए बनाई गई है? उन्होंने बताया, एक मालदार ताजर की बीवी फ़ौत हो गई है, ये कब्र उसके लिए खुदवाई गई है। मैंने उनको रात वाला मंज़र बयान बता दिया। गोरकन ने वाक़या सुनकर कब्र बंद कर दी। अब मैं इंतज़ार करने लगा कि ये क्या होता है। थोड़ी देर गुज़री तो चंद आदमी आए और गोरकुनों से पूछा, कब्र तैयार है? उन्होंने जवाबन कहा, यहाँ कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो आदमी ये सुनकर दूसरे डेरे पर चले गए। चूँकि वहाँ भी ख्वाब वाली बात पहुँच चुकी थी, इसीलिए उन्होंने भी कब्र खोदने से इनकार कर दिया। फिर वहाँ से वो आदमी किसी दूसरे कब्रिस्तान गए और वहाँ कब्र बनवाई। फिर वो बयां करते हैं कि मैं जनाजे की आमद का इंतज़ार करने लगा। फिर अचानक शोर उठा कि जनाजा आ रहा है।
मैं भी जनाजे के साथ हो गया। जनाजे के साथ एक जम गफ़ीर जम गफ़ीर था। मैंने जनाजे के पीछे एक खूबरू नौजवान को देखा। मेरे पूछने पर मुझे बताया कि इस औरत का बेटा हूँ। इससे और इसके बाप से तज़ियत की जा रही थी। जब मैयत को दफन कर दिया गया तो मैं इन दोनों के करीब गया और कहा, मैंने रात एक ख्वाब देखा है, अगर इजाज़त हो तो बयां कर दूँ। ये सुनकर बाप ने यानी मरने वाले के खाविंद ने कहा, मुझे ख्वाब सुनने ज़रूरत नहीं। लेकिन लड़के ने कहा, मुझे सुनाइए। मैं इसे अकेले में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया। फिर इसने कहा, तुझे चाहिए कि तू इस बात की तफ्तीश करे और वजह मालूम करे कि क्यों कब्र वालों ने गिर गिरा कर दुआ की है। इस नौजवान ने कहा, और तो मुझे कुछ मालूम नहीं, मगर इतना जानता हूँ कि मेरी माँ शराब नोशी करती थी और गाने सुनती थी, नेज़ दीगर औरतों पर बुहतान लगाया करती थी, मगर ये अफ़आल इतने संगीन नहीं कि यहाँ तक बात पहुँच जाए कि मुर्दे भी ये दुआ करें कि ये हम में दफन ना हो। फिर वो नौजवान मज़ीद कहने लगा कि हाँ, हमारे घर एक बूढ़ी औरत है जिसकी उम्र निन्यानवे साल की है। वो मेरी माँ की दाइया और खिदमतगार थी। अगर आप चाहें तो चलें, चल कर उससे पूछ लेते हैं, शायद वो मेरी माँ का किरदार जानती हो। फिर हम दोनों उस नौजवान के घर गए। उस नौजवान ने मुझे एक बाला ख़ातून से मिलवाया। उस नौजवान ने बुढ़िया को मेरी तरफ मुतवज्जह किया। मैंने ख्वाब बयान करके पूछा, अम्मा क्या तेरे पास कुछ मालूमात है?
ये सुनकर बुढ़िया कहने लगी, मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि वो उसे बख्श दे। वो औरत बहुत ज़्यादा बदकार थी। इस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा, क्या मेरी माँ शराब नोशी, गाना सुनने और औरतों पर बुहतान लगाने के सिवा और भी किसी गुनाह में मुब्तला थी? बुढ़िया ने कहा, बेटा, अगर तू बुरा ना माने तो मैं तुझको बता देती हूँ, क्योंकि इस आदमी ने जो ख्वाब बयान किया है ये तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है। ये सुनकर नौजवान ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तू हमें बताए ताकि हम इसे किरदार से बच जाएं और इबरत हासिल करें। ये सुनकर बुढ़िया रोने लगी और कहने लगी, खुदा ताला जानता है कि मैं कई सालों से तौबा कर चुकी हूँ और मुझे उम्मीद थी कि तेरी माँ भी तौबा कर लेगी, मगर इसने तौबा ना की। अब तुम्हें तीन कारनामे तेरी माँ के सुनाती हूँ। तो इस बुढ़िया ने उस औरत के लड़के को मुखातिब करके कहा, तेरी माँ बहुत बड़ी बदकार थी। हर दिन दो नौजवान उसके घर आते थे जिससे वो अपनी ख्वाहिश पूरी करती थी और तेरा बाप बाज़ार में काम करता था। तू जब जवानी को पहुँचा तो तू निहायत हसीनो जमील हो चुका था। मैं देखा करती थी कि तेरी माँ तेरी तरह शहवत की नज़र से देखा करती थी। हत्ता कि एक दिन तेरी माँ ने मुझे कह दिया कि मैं अपने बेटे पर फिरफ़्ता हो गई हूँ, लिहाजा किसी तरीके से इसको मेरी तरफ राग़िब कर। मैंने ये बात सुनकर तेरी माँ से कहा, बेटी यहाँ तक क्यों जाती है, तेरे लिए और बहुत सारे नौजवान हैं जिनसे तू अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकती है।
लिहाजा बेटी तू अल्लाह ताला से डर और इस इरादे से बाज़ आ जा। तो तेरी माँ कहती थी, नहीं, मुझे इसके सिवा सब्र नहीं। तो मैंने तेरी माँ से पूछा, तू इस मकसद में कैसे कामयाब हो सकती है? हालांकि बेटा भी अब नौ उम्री को है, तू खामख़्वाह बदनाम हो गई, लिहाजा खुदा के लिए इस इरादे से बाज़ आ जा। तो तेरी माँ ने मुझसे कहा, अम्मा तू मेरी मदद करे तो मैं कामयाब हो सकती हूँ। मैंने पूछा, क्या हीला किया जाए? तो तेरी माँ ने कहा कि फ़लाँ गली के मकान में एक अर्ज़ी नवीस है, वो रुके ख़त लिखकर मर्दों को औरतों से मिलाप कराता है और उजरत लेता है। तू उसको कह के वो मेरे बेटे को तहरीर लिखे और नाम लिए बग़ैर कहे कि एक दोशीज़ा तुझसे इश्क की हद तक मोहब्बत करती है, वो तुझसे फ़लाँ जगह फ़लाँ वक्त मिलाप चाहती है। इस बूढ़ी औरत ने कहा कि मैंने ऐसा ही किया और जब तुझे मैंने वो ख़त दिया तो तू भी फ़रीफ़्ता हो गया और तूने लिख दिया कि मुझे मंज़ूर है, फ़लाँ वक्त मैं आ जाऊँगा। तो मैंने तेरी माँ को वो ख़त ला कर दे दिया। तेरी माँ ने जवाब पढ़ कर कहा, अम्मा तुम मेरे बेटे से कहो कि फ़लाँ वक्त फ़लाँ जगह आ जाए और तू फ़लाँ बालाखाना अच्छी तरह तैयार कर और इसमें फल और खुशबू वग़ैरह का इंतज़ाम कर भी कर। तू मेरे बेटे को ये भी कह के जिस औरत ने तुझे बुलाया है वो अभी दोशीज़ा है और रोशनी पसंद नहीं करती, बल्कि ये काम अंधेरे में बेहतर है ताकि तुम्हारी वालिदैन को तुम पर शक ना गुज़रे।
फिर मैं तेरे पास आई थी तो तूने ये बात मान ली और रात का वक्त मुकर्रर हुआ। मैंने तेरा जवाब तेरी माँ को पहुँचाया तो इसने बेहतरीन कपड़े पहने और उम्दा खुशबू लगाई और वो इस बिलाखाना में पहुँच गई और फिर तू भी पहुँच गया। फिर तू वहीं सो गया तो मैंने सुबह के वक्त आकर तुझे जगाया। फिर चंद दिनों के बाद तेरी माँ ने मुझसे ये कहा कि अम्मा, मैं अपने बेटे से हामला हो गई हूँ, अब मैं क्या करूँ? तो मैंने कहा, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही कि तू क्या करे, लेकिन तेरी माँ किसी हीले बहाने से तुझसे अपनी ख्वाहिश करती रही। हालांकि विलादत का वक्त करीब आ गया तो तेरी माँ ने तेरे बाप से कहा कि मैं बीमार हूँ, मैं चाहती हूँ कि कुछ दिन अपनी माँ के पास रह जाऊँ। तो तेरे बाप ने इजाज़त दे दी। फिर मैं और तेरी माँ तेरी नानी के घर चले गए। वहाँ हमने एक कमरे में रिहाइश रख ली और जब विलादत का वक्त आया तो मैं एक दाइया को बुला कर लाई तो तेरी माँ के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ जिसे तेरी माँ ने मार दिया और फिर हमने वो बच्चा दफन कर दिया। अभी कुछ दिन ही गुज़रे थे कि तेरी माँ ने मुझसे कहा, अब फिर मैं अपने बेटे से ख्वाहिश पूरी करना चाहती हूँ। तो मैंने कहा, बेटी, जो कुछ हो चुका तेरे लिए काफ़ी नहीं? तो तेरी माँ ने कहा, मुझे सब्र नहीं है। और फिर इसी तरह ये सिलसिला शुरू हो गया। फिर जब वो बुढ़िया दूसरा वाक़या सुनाने लगी तो इस औरत के बेटे ने कहा ये कहकर बात ख़त्म कर दी, अम्मा बस कर, इतना ही काफ़ी है। अल्लाह ताला मेरी माँ पर।
लानत करे और साथ तुझ पर भी लानत करे। यह कहकर वो उठ खड़ा और मैं भी इसके साथ उठ कर आ गया। काश के वो बुढ़िया दूसरा वाक़या भी सुना देती। सबक। इस वाक़ये से हमें ये सबक मिलता है कि अंदाज़ा कीजिए, जब इंसान की शर्म हया ख़त्म हो जाए तो वो किस कदर पिस्ती में चला जाता है। हमें चाहिए कि इस वाक़ये से सबक हासिल करें और अल्लाह ताला से पनाह मांगें। अल्लाह ताला हमारी हिफाज़त फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन।